Hello friends, welcome to study for examination. दोस्तों, झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन JSSC की ओर से जो आगामी प्रतियोगी परीक्षाएं होने वाली है उसके लिए दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में झारखंड एक दृष्टि में। दोस्तों ये पार्ट वन है और इसका जो है सीरीज आगे चलता रहेगा। तो दोस्तों हम लोग इसमें जो है most important MCQ based question लेकर आए हैं एक दृष्टि में। ओके, तो चलिए हम लोग आगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो भी इस चैनल में नए हैं मैं इनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल के बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जितने भी लेटेस्ट अपडेट आएंगे वो आप तक तुरंत पहुँचेंगे। और दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग इस वीडियो का पहला क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है आपका नंबर वन। दोस्तों नंबर वन है झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था। दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन हम लोग इस वीडियो में इससे शुरुआत किए हैं क्योंकि जो भी इस झारखंड के जो भी स्टूडेंट है, लोकल स्टूडेंट है, उन्हें तो ये मालूम ही होना चाहिए कि झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था, जो तैयारी करते हैं। तो चलिए देख फिर भी देख लेते हैं हम लोग। ऑप्शन ए है पंद्रह नवंबर दो हज़ार, बी है पंद्रह नवंबर दो हज़ार एक, सी है पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे एंड डी है पंद्रह जनवरी दो हज़ार एक। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपका ए, पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड एक अलग राज्य के रूप में मान्यता प्राप्त हुआ, उसकी स्थापना हुई, ठीक है, गठन हुआ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर टू। नंबर टू है झारखंड भारत का कौन सा राज्य है। ठीक है, झारखंड भारत का कौन सा राज्य है। तो चलिए देखते हैं। ए है आपका तीसवां, बी है उनतीसवां, सी है अट्ठाईसवां, डी है सत्ताईसवां। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, अट्ठाईसवां। भारत का अट्ठाईसवां राज्य है झारखंड। ओके, इसे आपको रटना है दोस्तों, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये सब। चलिए देखते हैं नंबर थ्री। नंबर थ्री है आपका झारखंड किस राज्य से अलग होकर बना। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पहले हमारा जो राज्य था वो बिहार था और बिहार से जो है अलग होकर झारखंड बना है। तो इसका राइट आंसर होगा बिहार। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर फोर। नंबर फोर है बिहार के कितने प्रतिशत भूभाग को काटकर झारखंड राज्य का निर्माण किया गया। ठीक है, मतलब बिहार से जो झारखंड अलग हुआ तो वो कितने भूभाग को काटकर झारखंड का जो है अलग राज्य का निर्माण किया गया। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए है आपका forty two point three eight percent, B है आपका फोर्टी सिक्स परसेंट, सी है आपका forty five point eight percent and D है fifty one point seven two percent. तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपका C, forty five point eight zero percent. Okay, but देखिएगा कहीं कहीं जो है ये आपका पॉइंट फाइव जो है आपका forty five point eight zero नहीं रहेगा, आपका डायरेक्ट जो है ओवरऑल आपका जो है फोर्टी सिक्स परसेंट कहीं पे दिया होगा रहेगा, तो आप इसे भी टिक करके आप जो है आंसर दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये दोनों में से कोई एक रहेगा। यदि आपका एक्यूरेट दिया रहेगा forty five point eight zero percent तो आपको जो है ये टिक करना है, और यदि आपको ये दिया नहीं रहेगा तो आपको जो है फोर्टी सिक्स परसेंट पे जो है टिक करना है। तो चलिए देखते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है।
नेक्स्ट है आपका नंबर फाइव। नंबर फाइव है दोस्तों, झारखंड की राजधानी कहाँ है? ठीक है, झारखंड की राजधानी कहाँ है ये सबको मालूम है, ये रांची होगा इसका राइट आंसर, रांची। ठीक है, झारखंड की राजधानी रांची है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका झारखंड की औद्योगिक राजधानी कहाँ है? ठीक है, नंबर सिक्स, झारखंड की औद्योगिक राजधानी। ठीक है, ये औद्योगिक राजधानी के बारे में पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा चलिए देखते हैं। ए आपका धनबाद, बी है रांची, सी है जमशेदपुर, डी है बोकारो। इसका राइट आंसर होगा आपका सी, जमशेदपुर। ठीक है, झारखंड की औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर सेवन, झारखंड की उपराजधानी कहाँ है? ठीक है भाई, कई बार जो है इसका क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, इसीलिए इसे रटना है आपको, रट लीजिएगा। तो झारखंड की उपराजधानी कहाँ है चलिए देखते हैं। ए है आपका दुमका, बी है धनबाद, सी है बोकारो, डी है पलामू। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, दुमका। झारखंड की उपराजधानी दुमका है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर एट। नंबर एट है आपका झारखंड का उच्च न्यायालय कहाँ अवस्थित है? ठीक है, झारखंड का उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट जिसे हम लोग बोलते हैं, अभी हाई कोर्ट का भी वैकेंसी आया हुआ है, कितना आया हुआ था माफ़ कीजिएगा, अभी उसका एग्जाम होने वाला है। ठीक है, तो झारखंड हाई कोर्ट अभी कहाँ अवस्थित है झारखंड हाई कोर्ट? ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ए है आपका रांची, बी है धनबाद, सी है दुमका, माफ़ कीजिएगा दोस्तों ये दुमका होगा, थोड़ा सा बाय मिस्टेक जो है। ठीक है, दुमका, डी है आपका गिरिडीह। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, रांची। रांची इसका सही आंसर होगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर नाइन। नंबर नाइन, झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? ठीक है, जो झारखंड हाईकोर्ट है उसकी स्थापना कब हुई थी? तो चलिए देखते हैं। ए है आपका 2000 ईस्वी में, बी है 2001 ईस्वी में, सी है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में एंड डी है 2002 ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, 2000 ईस्वी में। जब झारखंड राज्य अलग हुआ था 2000 में, उसी वक्त समय जो है झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना भी हुई थी। ठीक है, और झारखंड उच्च न्यायालय की जो स्थापना हुई थी वो आपका 1976 में जो है एक पटना हाईकोर्ट की एक जो है बेंच जो है स्थापित किया गया था रांची में, उसी को जो है झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना जो है उसी के तहत जो है किया गया था। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका नंबर टेन, देश के उच्च न्यायालयों में झारखंड उच्च न्यायालय का स्थान कौन सा है? ठीक है, देश में जो है भारत में जितने भी उच्च न्यायालय हैं उनमें से झारखंड उच्च न्यायालय का स्थान कौन सा नंबर पे आता है? तो चलिए देखते हैं। ए है आपका अठारहवां, बी है अट्ठाईसवां, सी है बीसवां एंड डी है इक्कीसवां। तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी, इक्कीसवां स्थान पे आता है। ठीक है, इक्कीसवां स्थान पे झारखंड हाईकोर्ट आता है पूरे देश में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर इलेवन। नंबर इलेवन है आपका झारखंड का राजकीय दिवस कौन सा है? ठीक है, झारखंड का राजकीय दिवस किसे बोला जाता है ये मैं बता दूं आपको कि जिस डेट को आपका झारखंड जो है राज्य अलग हुआ था, जिस दिन जो है स्थापना हुआ था उसका, उसी दिन जो है आपका राजकीय दिवस मनाया जाता है। तो वो होगा आपका पंद्रह नवंबर। ठीक है, पंद्रह नवंबर को जो है झारखंड का राजकीय दिवस मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर ट्वेल्व।
नंबर ट्वेल्व है आपका झारखंड का राजकीय पशु कौन सा है? ठीक है, झारखंड का राजकीय पशु क्या होगा? चलिए देखते हैं। ए है आपका हिरन, बी है बाघ, सी है घोड़ा, डी है हाथी। इसका राइट आंसर होगा आपका डी, हाथी। ठीक है, झारखंड का राजकीय पशु हाथी है। ओके, इसे याद रख कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर थर्टीन। नंबर थर्टीन है आपका झारखंड का राजकीय पक्षी क्या है? ठीक है, झारखंड का राजकीय पक्षी, पक्षी के बारे में बोल रहा है। तो चलिए देखते हैं। ये आपका ए दिया है कोयल, बी है तीतिर, सी है कबूतर एंड डी है रीछ। इसका राइट आंसर होगा आपका ए, कोयल। ठीक है, एशियन कोयल। ठीक है, ये आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर फोर्टीन। नंबर फोर्टीन दिया गया है झारखंड का राजकीय वृक्ष। ठीक है, राजकीय वृक्ष। दोस्तों कई बार जो है ये क्वेश्चन आ चुका है राजकीय वृक्ष के बारे में, राजकीय पक्षी के बारे में, इसलिए दोस्तों इसे रट लेने से ही बेहतर होगा आप लोगों के लिए। ठीक है, तो नंबर फोर्टीन में आपका दिया है झारखंड का राजकीय वृक्ष कौन सा है। तो देखते हैं। ए है आपका साल, बी है महुआ, सी है आम, डी है शीशम। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, साल। ठीक है, झारखंड का राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो वो साल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर फिफ्टीन। नंबर फिफ्टीन है दोस्तों झारखंड का राजकीय पुष्प क्या है? ठीक है, मतलब जो है राजकीय फूल के बारे में पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। ए है आपका गुलाब, बी है कमल, सी है गेंदा, डी है प्लास। तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी, प्लास। ठीक है, प्लास फूल जो है झारखंड का राजकीय पुष्प है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नंबर सिक्सटीन। नंबर सिक्सटीन आपकी झारखंड की राजकीय भाषा क्या है? राजकीय भाषा के बारे में पूछ रहा है कि झारखंड में राजकीय भाषा क्या है। तो चलिए देखते हैं। ए है आपका संथाली, बी है हिंदी, सी है उर्दू, डी है नागपुरी। तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी, हिंदी। ठीक है, झारखंड में जो है हिंदी भाषा जो है उसका राजकीय भाषा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका देखते हैं नंबर सेवनटीन। नंबर सेवनटीन है दोस्तों झारखंड की द्वितीय राजभाषा क्या है? ठीक है, जो हिंदी है वो राजकीय भाषा है, तो अब द्वितीय राजभाषा कौन सी है ये पूछ रहा है। ये कई बार आ चुका है, दोनों आ चुका है दोस्तों, राजकीय भाषा और द्वितीय राजभाषा, ये दोनों क्वेश्चन जो है कई बार रिपीट हो चुका है अभी तक जितने भी क्वेश्चन एग्जाम हुए हैं झारखंड के JSSC के द्वारा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ए है आपका हिंदी, बी है संथाली, सी है उर्दू एंड डी है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपका सी। ठीक है, उर्दू। उर्दू जो है झारखंड की द्वितीय राजभाषा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर एटीन। नंबर एटीन है दोस्तों झारखंड का प्रतीक चिन्ह क्या है? ठीक है, झारखंड का जो है सभी राज्य का एक प्रतीक चिन्ह होता है, हमारे देश का भी एक प्रतीक चिन्ह है, उसी प्रकार झारखंड राज्य का प्रतीक चिन्ह क्या है उसके बारे में पूछ रहा है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, जानते हैं क्या होगा। ए है आपका चार जे अक्षरों के बीच अशोक चक्र, बी है चार जे अक्षरों के बीच वट वृक्ष, सी है चार एस अक्षरों के बीच पलाश का पेड़ एंड डी है सिंह स्तंभ। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ए, चार जे अक्षरों के बीच अशोक चक्र। ठीक है, चलिए मैं आगे आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से जो है झारखंड का प्रतीक चित्र है, चिन्ह है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका। नेक्स्ट आपका नंबर नाइनटीन।
नंबर नाइनटीन है आपका झारखंड राज्य के प्रतीक चिन्ह जिसकी डिजाइन अशोक पांडे। दोस्तों ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि किस जो झारखंड का राज्य के प्रतीक चिन्ह बनाया गया है उसके डिजाइन कौन तैयार किया था, तो वो आपका अशोक पांडे तैयार किए थे, ठीक है। उनका नाम था अशोक पांडे ने तैयार की थी। आ, में कितने जे अक्षरों का प्रयोग किया गया है? क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड राज्य के प्रतीक चिन्ह जिसकी डिजाइन अशोक पांडे ने तैयार की थी में कितने जे अक्षरों का प्रयोग किया गया है? तो दोस्तों ये रहा हम लोग का जो है झारखंड राज्य का प्रतीक चिन्ह, ठीक है। तो यहाँ पे कितने जे अक्षरों का जो है प्रयोग किया गया है, आप इसमें जो है देखिए, ये रहा आपका एक, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, मतलब चार जे अक्षरों का। तो इसका राइट आंसर होगा आपका फोर, ठीक है। और ये इसी, ये इसी को जो है हम लोग का प्रतीक चिन्ह है, जो चार जे अक्षरों के बीच जो है अशोक स्तंभ। देखिए यहाँ पे अशोक स्तंभ बीच में दिया गया है ना, ये चार गो जे है, देखिए ये चार जे हुआ और ये आपका बीच में अशोक स्तंभ, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नंबर ट्वेंटी, ठीक है। नंबर ट्वेंटी है झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? ओके, तो चलिए देखते हैं कि झारखंड जो है वो भारत के किस भाग में स्थित है। ये आपका झारखंड यहाँ पे दिया गया है, देखिए यहाँ पे ये झारखंड है, ठीक है। और ये आपका रह गया उत्तर हो गया, ये उत्तर, ठीक है। ये आपका हो गया आपका ये पूरब हो गया, ये आपका पश्चिम हो गया, ये आपका दक्षिण हो गया, ये नीचे तरफ, ठीक है, दक्षिण हो गया। ये उत्तर, ये पूरब, ये पश्चिम, ये दक्षिण, ठीक है। तो ये आपका जो है ये झारखंड जो है इस दिशा में है, ये उत्तर और पूर्वी भाग में है, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, उत्तर पूर्वी भाग में है, ठीक है। उत्तर पूर्वी भाग में झारखंड स्थित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा उत्तर पूर्वी भाग में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है। नंबर ट्वेंटी वन है आपका झारखंड की आकृति कैसी है। ये क्वेश्चन है झारखंड की आकृति कैसी है। तो चलिए देखते हैं, इसका ए है आपका त्रिभुजाकार, बी है चतुर्भुजाकार, सी है गोलाकार, डी है आकृति विहीन, ठीक है, आकृतिहीन। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आपका बी, चतुर्भुजाकार, ठीक है। झारखंड की जो वो आकृति है वो चतुर्भुजाकार है, देखिए यहाँ पे, ठीक है, स्क्वायर टाइप का है ना, देखिए, ठीक है। तो चतुर्भुजाकार है ये, इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर ट्वेंटी टू, ठीक है। नंबर ट्वेंटी टू है झारखंड की उत्तर से दक्षिण तक लंबाई कितनी है। ये क्वेश्चन है कि झारखंड की लंबाई जो है वो झारखंड की उत्तर से दक्षिण तक, ठीक है। ये आपका उत्तर है, ये आपका दक्षिण है। तो ये आपका लंबाई पूछ रहा है कि उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है झारखंड की। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। ए है आपका 308 किलोमीटर, बी है 360 किलोमीटर, सी है 380 किलोमीटर, डी है चार सौ तिरसठ किलोमीटर। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, 380 किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण तक जो है आपका 380 किलोमीटर की दूरी है, ठीक है, लंबाई है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर 23, ठीक है। नंबर 23 है आपका झारखंड की पूर्व से पश्चिम तक की चौड़ाई कितनी है, ठीक है। ये आपका पूरब हो गया इधर, ये आपका पूरब, ये आपका हो गया पश्चिम, ठीक है। ये पूरब से पश्चिम तक की बता रहा है कि चौड़ाई कितनी है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। ए है आपका चार सौ तिरसठ किलोमीटर, बी है तीन सौ साठ किलोमीटर, सी है आपका three eighty nine kilometre and D है चार सौ अस्सी किलोमीटर। तो राइट आंसर होगा इसका दोस्तों आपका ए, चार सौ तिरसठ किलोमीटर, ठीक है। चार सौ तिरसठ किलोमीटर की चौड़ाई है झारखंड की, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर, ठीक है, पूरब से पश्चिम तक की चौड़ाई है आपको चार सौ तिरसठ किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपका नंबर 24। नंबर 24 है झारखंड का क्षेत्रफल कितना है, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा आपका ए, seven nine seven one four वर्ग किलोमीटर, ठीक है, seventy nine thousand seven hundred fourteen वर्ग किलोमीटर जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। ये, ये आपका राइट आंसर होगा सेवन नाइन सेवन वन फोर, इसे आपको रट लीजिएगा, ठीक है। Seven nine seven one four वर्ग किलोमीटर झारखंड का क्षेत्रफल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं और अंतिम क्वेश्चन है इस पार्ट वन का, ठीक है। चलिए ये रहा आपका नंबर 25, झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, ठीक है। जो भारत का क्षेत्रफल है, हमारे देश का जो क्षेत्रफल है उसका कितना प्रतिशत क्षेत्रफल जो है झारखंड है। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। ए है आपका three point four two percent, B है two point five one percent, C है two one two one percent और डी है two point four two percent. तो राइट आंसर होगा इसका दोस्तों डी, ठीक है, two point four two percent जो है वो झारखंड का क्षेत्रफल है भारत में, ठीक है। भारत के कुल क्षेत्रफल में झारखंड का क्षेत्रफल 2.42 होगा। ये आपका सही आंसर है, इसे आप याद कर लें। दोस्तों मैंने इसका पीडीएफ अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें, और जो भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल के बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जितने भी अपडेट आएंगे वो आप तक तुरंत पहुँचेगी। और चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में।